Hello everyone, very warm welcome to my channel Learning with Komal. आज की इस वीडियो में लेकर आए हैं assessmentforlearning की unit 1, जिसमें हम unit 1 को कम्प्लीटली रिवाइज करेंगे। टॉपिक्स मैंने मेंशन कर दिए हैं जो हमारे सिलेबस में बिल्कुल मेंशन्ड है, वही टॉपिक्स मैंने लिए हैं। और इस टॉपिक में से एग्जाम में क्वेश्चन तो आता ही है। Concept and difference of assessment, मतलब assessment, measurement और evaluation के कॉन्सेप्ट के बारे में भी स्टडी करेंगे, साथ में इनके डिफरेंस के बारे में भी स्टडी करेंगे। इनकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, assessment की क्या इंपॉर्टेंस है, assessment के क्या प्रिंसिपल्स हैं, types of assessment हम पढ़ेंगे, भाई कितने तरीके के assessment होते हैं। साथ में एग्जामिनेशन जो है एक टूल है बहुत ही इंपॉर्टेंट assessment का, वो भी हम अच्छे से जानते ही हैं। NCF 2005 vision, तो ये unit 1 का टॉपिक है। काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं जो आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे। वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी, जो आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। आई होप एग्ज़ाम्स जो हैं वो आने ही वाले हैं, आई नो। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। और मैं आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि unit 1, unit 2, 3, 4 चारों ही यूनिट्स की आपको वीडियो मेरे चैनल पे, मतलब रिवीजन वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी, जिसमें आप एग्ज़ाम टाइम में अगर इसको भी वॉच कर लोगे तो बड़े इजीली आप लोग पास हो जाओगे एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स से। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। प्लीज़ आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक। और हो सकता है कि मेरी थोड़ी सी स्पीड लो हो तो आप थोड़ा सा वीडियो को स्पीड में भी कर सकते हैं ताकि आपका टॉपिक फटाफट से क्लियर हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, unit 1 जिसमें assessment, measurement, evaluation and revise taxonomy. तो ये हमारी unit 1 का टाइटल है जिसमें हम आज स्टडी करेंगे वो सारे टॉपिक्स जो हमने थंबनेल में गिवन है। तो पहला टॉपिक आता है हमारा concept of assessment, measurement, evaluation and examination, कि भाई ये assessment क्या है, measurement क्या है, evaluation क्या है, एग्जामिनेशन क्या है, ये चारों के बारे में पढ़ेंगे। एंड देन धीरे धीरे सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे assessment, meaning of assessment. Assessment का मतलब क्या होता है? स्टूडेंट्स की नॉलेज को चेक करना। जब हम टीचर एज अ टीचर अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, राइट, उन्होंने कितना लर्न किया, है ना, हमने तो टीचिंग कर दी कि स्टूडेंट्स ने क्या लर्न किया, स्टूडेंट्स ने क्या सीखा, उस चीज़ को असेस करना भी तो ज़रूरी है, राइट, assessment करना भी तो ज़रूरी है उनका। तो ये जो टर्म है assessment, एक वाइड वेराइटी ऑफ मेथड्स इसमें इंक्लूडेड है, वाइड वेराइटी ऑफ टूल्स का यूज़ करते हैं एजुकेटर्स, जिसमें वो स्टूडेंट्स को इवेल्युएट करते हैं, स्टूडेंट्स की यू नो लर्निंग प्रोग्रेस, उनकी स्किल एक्विजिशन, उनकी एजुकेशनल नीड्स को मेजर करते हैं, राइट। और अदर वर्ड्स में अगर हम बात करें तो assessment एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप बेसिकली डॉक्यूमेंटिंग करते हो। डॉक्यूमेंटिंग का मतलब रिपोर्ट कार्ड बनता है ना, हमें स्कूल जब हम पढ़ते थे तो हमें रिपोर्ट कार्ड मिलता था, याद करो। तो आज भी हम रिपोर्ट कार्ड्स अपने स्टूडेंट्स का बनाते हैं क्योंकि अब हम टीचर बन चुके हैं, राइट। तो प्रोसेस ऑफ डॉक्यूमेंटिंग मतलब हम एक रिपोर्ट कार्ड में स्टूडेंट्स का पूरा असेसमेंट करके एक डॉक्यूमेंट के रूप में तैयार करते हैं, right. Usually in measure measurable terms, obviously numerical numbers की फॉर्म में देते हैं रिपोर्ट कार्ड या ग्रेड, है ना, कि स्टूडेंट्स को ए ग्रेड मिला, बी ग्रेड मिला, सी मिला, डी मिला, वो हम करते हैं। या फिर मार्क्स की फॉर्म में कि भाई 500 टोटल में से 500 में से इतने नंबर आए या 1000 में से इतने नंबर आए टोटल, ऐसे ही होता है, राइट। तो मेजरेबल टर्म्स में करते हैं हम असेसमेंट। उनकी नॉलेज, उनके स्किल्स, उनके एटीट्यूड्स, उनके बिलीफ्स, ये सबको हम क्या करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं। बात करेंगे कि असेसमेंट करना क्यों ज़रूरी है, मतलब असेसमेंट की क्या इंपॉर्टेंस है, हम क्यों असेसमेंट कर रहे हैं, हम क्यों रिपोर्ट कार्ड बना रहे हैं, डॉक्यूमेंट you know बना रहे हैं, स्टूडेंट्स की नॉलेज, स्टूडेंट्स की लर्निंग प्रोग्रेस को हम इवैल्यूएट कर रहे हैं, असेस कर रहे हैं, सॉरी। तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हमें गिवन है असेसमेंट इंपॉर्टेंस के, जिसमें नंबर वन है टू क्लासीफाई और ग्रेड स्टूडेंट। मतलब जब हम अपने स्टूडेंट्स को अचीवमेंट लेवल के बेस पे क्लासीफाई करें कि भाई अगर ए ग्रेड हमने किसी स्टूडेंट को दिया है, इसका मतलब वो बड़ा ही इंटेलिजेंट बच्चा है, बी ग्रेड दिया है तो मतलब गुड है, पढ़ाई में अच्छा बच्चा है वो, सी दिया है तो इसका मतलब वो बच्चा एवरेज है, है ना, और डी दिया है तो मतलब कि बच्चा थोड़ा सा पुअर है, ई दिया है तो और पुअर है, बिलो, राइट है। यही होता था ग्रेडिंग सिस्टम, जिसमें हम स्टूडेंट्स की अचीवमेंट, मतलब कि उन्होंने कितने मार्क्स अर्न किए, जो हमने टेस्ट लिए, पेपर कराए, एग्जामिनेशन कराया। तो असेसमेंट में कराना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप अचीवमेंट्स लेवल के बेस पे स्टूडेंट्स को क्लासीफाई करते हो, you know उनको न्यूमेरिकल फॉर्म्स या ग्रेड्स देते हो, तो इससे हमें पता चलता है, स्टूडेंट को भी पता चलता है कि भाई उसका ये ग्रेड आया तो अब उसको और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, है ना। तो ये इसकी एक इंपॉर्टेंस है जिसमें आपको पता चलता है कि कौन से स्टूडेंट इंटेलिजेंट है, कौन से एवरेज हैं और कौन से पुअर है, ताकि आप जो एवरेज है और जो पुअर है उन पर और ज़्यादा फोकस कर सको, राइट। तो ये इसकी एक इंपॉर्टेंस है असेसमेंट की। टीचर को भी पता चल जाता है कि ये बच्चा थोड़ा सा डिल है पढ़ाई में, मतलब थोड़ा सा कमज़ोर है, तो टीचर उस पर थोड़ा सा स्पेशल ध्यान देता है, राइट। और नंबर टू इसकी क्या है इंपॉर्टेंस, हम असेसमेंट कर रहे हैं तो हमें क्या इंपॉर्टेंस है, नंबर टू है टू गाइड इम्प्रूवमेंट। देखो असेसमेंट से क्या पता चलता है, असेसमेंट से स्टूडेंट को भी पता चलता है जब एक टीचर उसको फीडबैक देता है कि आपके इतने कम मार्क्स आ रहे हैं या आप इतना लो परफॉर्म कर रहे हो, तो इससे स्टूडेंट्स को एक you know feedback मिलता है, जिससे स्टूडेंट्स जो हैं वो क्या करते हैं और ज़्यादा इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। जितना ज़्यादा टीचर उनको डिटेल में फीडबैक देते हैं उतना ही ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास अपॉर्चुनिटीज़ होती है फर्दर डेवलपमेंट के लिए, है ना। तो improvement guide to guide improvement, मतलब कहने का मतलब है कि एज अ टीचर जब आपको आप स्टूडेंट को असेस करते हो तो आपको पता चल जाता है कि आपके बच्चे में क्या कमी है, तो आप उनको एज अ गाइड करते हो जिससे कि वो इम्प्रूव होते हैं। Number three, to enable student progression. Obviously जब आप असेसमेंट करते हो तो स्टूडेंट को भी पता चलता है कि वो कितने पानी में है, मतलब कि उसके नॉलेज का जो लेवल है वो क्या है और you know वो कितना स्टडी कर रहा है और उसका करंट लेवल ऑफ अचीवमेंट क्या है, किस लेवल पे है इस टाइम वो। तो प्रोग्रेस करना तभी पॉसिबल है जब आपको पता हो कि आप कहाँ स्टैंड करते हो। तो स्टूडेंट का जब असेसमेंट होता है तो टीचर को भी पता चलता है कि इस बच्चा कहाँ स्टैंड करता है, और स्टूडेंट को खुद को भी पता चलता है कि हाँ मेरे इतने कम मार्क्स आ रहे हैं, मुझे कुछ ना कुछ तो प्रोग्रेस करनी ही पड़ेगी। अगर कोई बच्चा बी ग्रेड ला रहा है तो वो ए के लिए पूरी पूरी कोशिश करेगा और ज़्यादा मेहनत करेगा। सी ला रहा है तो वो बी या ए तक पहुंचना चाहेगा। डी फेल ही हो रहा है बच्चा तो उसकी तो प्रोग्रेस यही होगी ना कि वो पास होए एटलीस्ट। तो असेसमेंट जो है वो स्टूडेंट की प्रोग्रेस को भी अनेबल करता है। उसके बाद to facilitate students choice of option, मतलब कि जो असेसमेंट है वो हेल्प करता है स्टूडेंट्स की चॉइस ऑफ ऑप्शन के, मतलब कि अगर स्टूडेंट्स को ऑप्शंस सिलेक्ट करने पड़े, कुछ ना कुछ ऑप्शन सिलेक्ट करने पड़े कि तो असेसमेंट उनको बताता है understanding of how well they are doing in foundation study will enable to have a firm understanding their current abilities. मतलब कहने का मतलब ये है कि जब हम टेंथ क्लास में होते हैं, जब हमारा टेंथ का बोर्ड हो जाता है, तो इलेवेंथ में हमारे पास चॉइस होती है ना कि हमें मेड लेना है, नॉन मेड लेना है, आर्ट्स लेनी है या क्या लेना है या कॉमर्स लेनी है। तो स्टूडेंट्स का जब टेंथ में बोर्ड के एग्ज़ाम्स आते हैं वो असेसमेंट ही है एक तरीके से, राइट। उसको पता चल जाता है कि वो you know school वालों को भी पता चल जाता है कि आपके इतने मार्क्स थे तो आपको ये वाली स्ट्रीम लेनी चाहिए, राइट। तो असेसमेंट ही वो चीज़ है जिससे स्टूडेंट्स की चॉइस ऑफ ऑप्शन फैसिलिटेट हो पाती है। स्टूडेंट खुद को भी पता चल जाता है, अच्छे नाइन्टी परसेंट से ऊपर मार्क्स है तो ऑब्वियसली बच्चे you know अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग तो जाते ही हैं, पर लेकिन स्कूल वाले भी वही रेफ़र करते हैं कि भाई मान लो स्टूडेंट क्या है फिफ्टी परसेंट, तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स कहेंगे जी आप तो आर्ट्स स्ट्रीम ले लो, है ना, या फिर कॉमर्स विदाउट मैथ्स ले लो, या तो आपके टेंथ में मैथ्स में कम नंबर आए थे तो आप मैथ्स मत लो, you know आपके मैथ्स में अच्छे नंबर आ रहे हैं तो आप मैथ्स ज़रूर लो इलेवेंथ में, है ना, ऐसे होता है ना। तो असेसमेंट ही वो चीज़ है जो स्टूडेंट्स को चॉइस करने में हेल्प करता है। उसके बाद to diagnose faults and enable students to rectify mistakes, मतलब कि असेसमेंट ही स्टूडेंट्स को बताता है कि उनका क्या फॉल्ट है, मतलब वो कहाँ गलत कर रहे हैं और उनकी मिस्टेक्स को रेक्टिफाई करने का काम भी असेसमेंट ही करता है, है ना। Nothing is more demotivating than continually getting bad marks, है ना, लगातार आपके बैड मार्क्स आ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा बच्चा डिमोटिवेट हो जाता है। तो वो सोचता है ना कि ये क्या गलत कर रहा हूँ मैं, मैं तो पूरी मेहनत कर रहा हूँ फिर भी मेरे गलत गंदे मार्क्स आ रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है। तो एक इफ़ेक्टिव असेसमेंट ही स्टूडेंट्स को बता पाता है कि किन प्रॉब्लम्स में वो लाए कर रहे हैं, मतलब ये जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो बुरे मार्क्स आ रहे हैं वो किस सब्जेक्ट में आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, मतलब मैं किस टॉपिक में गलत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा। मैथ्स के अगर चार चैप्टर का टेस्ट हुआ तो मेरे किस चैप्टर में कम मार्क्स आए, किस चैप्टर में मार्क्स कटे और किस चैप्टर में कौन सा मेरा वीक एरिया है। तो असेसमेंट ही तो आपको बताएगा, राइट। तो असेसमेंट इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि स्टूडेंट्स अपनी you know diagnose भी कर पाएँ कि उनकी वो कहाँ गलत जा रहे हैं और उनके बुरे मार्क्स आ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा डिमोटिवेटिंग भी है, तो अपनी मिस्टेक्स को रेक्टिफाई भी कर पाएंगे। उसके बाद to give us feedback.
To give us feedback on how our teaching is going, मतलब असेसमेंट ही हमको फीडबैक, टीचर्स को भी फीडबैक देता है कि आपकी टीचिंग कैसी चल रही है। अगर ज़्यादा ही स्टूडेंट्स के गंदे मार्क्स आ रहे हैं इसका मतलब आपकी टीचिंग इफेक्टिव नहीं है, राइट। और अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, स्टूडेंट्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसका मतलब आपकी टीचिंग इफेक्टिव है। तो स्टूडेंट टीचर्स को भी फीडबैक मिलता है, you know. To motivate students, motivate students की अगर हम बात करें तो you know हम जब हमें पता चल जाता है कि स्टूडेंट्स के अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो हमें स्टूडेंट्स को मोटिवेट तो करना ही पड़ेगा ना। असेसमेंट ही तो है जो आपको बताएगा कि you know स्टूडेंट्स कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। As a students find themselves under increasing pressure, they tend to become more and more strategic in their approaches to learning, है ना। और असेसमेंट मेथड जो है वो इस तरीके से डिज़ाइन किए जा सकते हैं ताकि स्टूडेंट्स जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट हों और वो अचीवमेंट्स को इम्प्रूव करने में ही, यू नो, इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स की तरफ ही उनका ध्यान हो, इस तरीके से आप उनको मोटिवेट भी कर सकते हो। तो ये असेसमेंट मेथड्स के थ्रू हो सकता है। उसके बाद बात करेंगे कितने तरीके के असेसमेंट होते हैं। तो ये तो हमने सुना है एफ ए, एस ए, आजकल यू टी, यूनिट टेस्ट होते हैं ना, जिनको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट कहते हैं। फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है, फिर समेटिव होता है। समेटिव और फॉर्मेटिव के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले फॉर्मेटिव असेसमेंट की अगर मैं बात करूँ, असेसमेंट का क्या एम है? असेसमेंट का एम है यू नो लर्निंग को बहुत और ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाना, ताकि जो बच्चे लर्न कर रहे हैं, जो बच्चे यू नो पढ़ रहे हैं क्लासेस में, सीख रहे हैं, सब्जेक्ट्स नॉलेज ले रहे हैं, वो और ज़्यादा इफ़ेक्टिवली लर्न करें चीज़ों को। तो it may do this by giving pupil helpful feedback और by giving you feedback और information that will enable you to meet a pupils future learning needs more effectively. अब इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है ना, उस वो हेल्पफुल फीडबैक देता है स्टूडेंट्स को। प्यूपल्स मतलब स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स को हेल्पफुल फीडबैक देता है। और जब आपको यू नो स्टूडेंट्स को फीडबैक मिलता है तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अपनी फ्यूचर लर्निंग नीड्स को और ज़्यादा इफ़ेक्टिव करने की कोशिश करते हैं। और इस तरीके के जो असेसमेंट होते हैं वो क्या करते हैं, एरर्स को आइडेंटिफाई करते हैं, शॉर्ट कमिंग्स या फिर डिफ़िकल्टीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं कि हम जो यू नो स्टूडेंट्स जो कर रहे हैं, स्टूडेंट्स का जो काम है वहाँ पे यू नो कहाँ वो गलती कर रहे हैं, कहाँ उनका एरर आ रहा है, कहाँ वो डिफ़िकल्टी हो रही है उनको, मैथ्स में हो रही है, किस सब्जेक्ट में वो डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हैं, किस चैप्टर में वो डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हैं, you know to offer advice, guidance and information to improve future performance. तो फॉर्मेटिव असेसमेंट का पर्पस भी यही है कि जब हम उनका असेसमेंट करते हैं ना, तो उस हाँ, फिर हम स्टूडेंट्स को एडवाइस देते हैं, गाइडेंस देते हैं, ताकि वो अपनी फ्यूचर परफॉर्मेंस को और ज़्यादा इम्प्रूव कर सके। अगर हम नॉर्मल यू नो सिनेरियो की बात करें तो आजकल एफ ए ओज होते हैं, दो बार एफ ए होते हैं, फिर एस ए आ जाता है समेटिव असेसमेंट, फिर दो बार एफ ए होते हैं, फिर एक बार समेटिव असेसमेंट आ जाता है। आप टीचर हो तो आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ पता होगी, राइट।
तो ये देखो यूटीज़ में ही हमें पता चल जाता है बच्चा कैसा परफॉर्म कर रहा है, है ना। एफ एस फॉर्मेटिव असेसमेंट में ही पता चल जाता है बच्चा कैसे परफॉर्म कर रहा है, बच्चे को भी पता चल जाता है, टीचर को भी पता चलता है, उसके पेरेंट्स को भी पता चल जाता है। तो एक यूटी में गंदे मार्क्स आए तो अगले यूटी में यू नो वो और ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करता है ना, अपनी शॉर्ट कमिंग्स पे वर्क करता है, उसको यू नो एडवाइस दी जाती है कि आप और ज़्यादा मेहनत करिए। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट में ये होता है। समेटिव असेसमेंट की अगर मैं बात करूँ तो समेटिव क्या होता है, एफ ए के बाद एस ए होता है, दैट इज़ समेटिव असेसमेंट। तो असेसमेंट जो आइडेंटिफाई करे एक पर्टिकुलर टाइम ऑफ अचीवमेंट, मतलब कहने का मतलब है कि स्टूडेंट्स की अचीवमेंट को आइडेंटिफाई करे एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद, मतलब कि एंड ऑफ कोर्स। अब कोर्स ख़त्म हो गया है, अब टे-, अब पूरा एग्ज़ाम होगा, पूरे पेपर का, पूरे कोर्स का एग्ज़ाम होगा, दैट इज़ समेटिव असेसमेंट, जो कि एक end of a period of instruction. कहने का मतलब है कि जब आपके कोर्स का एंड हो जाता है तब एक समेटिव असेसमेंट होता है, तभी इसका नाम समेटिव है। समेटिव मतलब सारा चीज़ का। The most typical example of these are the grades used on school reports, है ना। स्कूल रिपोर्ट आती है, ए बी सी जो भी ग्रेड मिलता है, है ना, एज अ रिजल्ट और the result of external examination, you know external examination का मतलब जैसे बोर्ड एग्जामिनेशन हो गए, इस तरीके के यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन हो गए। तो समेटिव भी हमें अच्छे से पता ही है। नॉर्म रेफरेंस्ड असेसमेंट क्या होता है? नॉर्म, देखो नॉर्म रेफरेंस्ड का एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि इन्होंने यहाँ पे एक अच्छा एग्जाम्पल लिया है तो उस एग्जाम्पल से इसको समझेंगे कि मान लो if a grade A was defined as the level of performance reached by the top 10% of the assessment chart, this would mean that no matter how high or low the general standard of work produced was the best 10% would always received a grade A. कहने का मतलब है कि एक ग्रेड ए को क्या दिया गया, उसको डिफाइन किया गया एक वो लेवल ऑफ परफॉर्मेंस जो टॉप 10% को ही मिलेगा। मतलब कि मान लो 100 बच्चों ने अगर टेस्ट दिया, ठीक है, 100 बच्चों ने अगर टेस्ट दिया तो इन्होंने बोला कि सिर्फ जो शुरू के 10% बच्चे होंगे ना, मतलब जिनके, अ, 10% का मतलब है मान लो 100 में से हमने ऐसे 10 बच्चे उठाए जिनके मार्क्स सबसे ज़्यादा थे, तो उनको हमने क्या दे दिया, ए ग्रेड दे दिया। तो इसको हम बोलते हैं कि ऐसी ग्रेडिंग जिसमें हम, अ, स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस को, अ, दूसरों की परफॉर्मेंस से रिलेट करके उसको ग्रेड दे रहे हैं। कहने का मतलब है कि हमने 100 बच्चे लिए, 100 में से हमने बोला कि जो टॉप 10% बच्चे होंगे उनको ए ग्रेड दिया जाएगा, टॉप 10%। कहने का मतलब है कि यहाँ पे कंपटीशन लेवल लगा, लगा दिया हमने कि भाई जो हाईएस्ट जिस 10% बच्चों के मार्क्स आएंगे वो सब उनको ए ग्रेड मिलेगा। उसमें 100% वाला बच्चा भी हो सकता है, उसमें 99% वाला बच्चा भी हो सकता है, 98 वाला भी हो सकता है, यू नो। तो टॉप 10% की अगर हम बात करें तो 100 का 10% होता है 10 बच्चों का, राइट। तो 10 बच्चों के हाईएस्ट 10 बच्चों के जो जितने भी मार्क्स आएंगे वो उनको सबको ग्रेड ए मिलेगा और बाकी सबको बी सी डी इस तरीके से मिलेगा। इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड। हमने एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया कि जो टॉप 10% होगा अब उस ये नहीं पता कि उसके हाई नंबर आ रहे हैं, हो सकता है भाई क्लास में एक बच्चे के तो सौ नंबर आए हुए हैं और फिर सीधा जो नंबर सेकंड नंबर आया हुआ है वो आया हुआ है अस्सी मार्क्स वाले बच्चे का, मतलब कि सौ के बाद जो दूसरा हाईएस्ट बच्चा है वो अस्सी मार्क्स वाला बच्चा है, ऐसा भी हो सकता है, या नब्बे मार्क्स वाला है फिर अस्सी है, ऐसा भी हो सकता है। बट टॉप टेन परसेंट लेना, यानी कि जो दस हाईएस्ट बच्चे हैं मार्क्स लाने वाले वो ए ग्रेड दिया जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने ये नहीं देखा कि किसके हाई आ रहे हैं किसके लो आ रहे हैं, हमने बस एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया कि टॉप दस परसेंट बच्चे जो हैं उनको ग्रेड ए मिलेगा, बाकी सबको no more no less, right. इसके बाद ये ये तो था हमारा नॉर्म रेफरेंस्ड असेसमेंट। अब हम बात करेंगे क्राइटेरियन रेफरेंस्ड असेसमेंट की। क्राइटेरियन रेफरेंस्ड असेसमेंट क्या होता है? देखो क्राइटेरिया नाम से ही पता चल रहा है, क्राइटेरिया सेट कर रहे हो आप। जैसे कि आ, अगर हम बात करें the grading of each pupil's performance is judged in terms of whether a particular description of performance या फिर क्राइटेरिया हैज़ बीन मेट। मतलब एक हम ना क्राइटेरिया सेट कर रहे हैं और उस क्राइटेरिया के सेट क्राइटेरिया के बेस पे हम स्टूडेंट्स को जज कर रहे हैं और इस हिसाब से हम उनको ग्रेडिंग दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो लोग उस क्राइटेरिया को पूरा करेंगे उन्हीं को ही वो ग्रेड मिलेंगे। जैसे कि देखो सुनो, मान लो मैंने क्या किया भाई, नब्बे से सौ मार्क्स जिस बच्चे के आएँगे उसको ए प्लस ग्रेड मिलेगा, अस्सी से नब्बे मार्क्स जिस बच्चे को आएँगे उसको ए ग्रेड मिलेगा, सत्तर से अस्सी नंबर आएँगे तो उसको बी प्लस मिलेगा। मैंने क्या कर दिया, एक क्राइटेरिया सेट कर दिया कि इतने मार्क्स आएँगे तो ये ग्रेड मिलेगा, इतने मार्क्स आएँगे तो ये ग्रेड मिलेगा। तो that is criteria referenced assessment, okay, simple language में। डायग्नोस्टिक असेसमेंट की अगर मैं बात करूँ तो डायग्नोस्टिक असेसमेंट का मतलब डायग्नोस, किसी चीज़ को डायग्नोस करना कि कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, पहचानो, आइडेंटिफाई करो। This overlaps the formative assessment but specially specifically identify learning difficulty. देखो जो डायग्नोस्टिक असेसमेंट है ना, वो आपको ये बताता है कि बच्चे में जो बच्चा को प्रॉब्लम आ रही है, बच्चे को डिफ़िकल्टी आ रही है, तो क्यों आ रही है, क्या रीज़न है उस डिफ़िकल्टी का, क्यों वो प्रॉब्लम आ रही है, क्यों उसके बेचारे के कम मार्क्स आए जा रहे हैं बार बार, रीज़न क्या है, डायग्नोज करो उसकी प्रॉब्लम को। तो certain test can be use to identify particular needs. Example इन्होंने लिया है डायस्लेक्सिया, हमने तारे ज़मीन वाली एक फिल्म देखी थी, राइट, तो ये उसी का ही कुछ एग्जाम्पल ले लो कि उसको एक प्रॉब्लम थी, उसको अक्षर दिखाई नहीं देते थे या फिर ब्लरी ब्लरी दिखते थे, याद करो कुछ, तो उस तरीके का प्रॉब्लम भी बच्चे को हो सकता है। मतलब बच्चे को कोई हेल्थ से रिलेटेड कोई इशू हो सकता है जिस वजह से वो अच्छा परफॉर्म ना कर पा रहा हो, तो दैट इज़ डायग्नोस्टिक असेसमेंट. तो इस केस में फिर बच्चे को स्पेशल एजुकेशनल नीड्स की ज़रूरत पड़ती है, जो कि हमारा इंक्लूसिव लर्निंग वाला जो एक सब्जेक्ट है ना, उसमें हम लोग यही पढ़ेंगे, स्पेशल एजुकेशनल नीड्स। उसके बाद सिक्स्थ की बात करें, that is internal assessment.
इंटरनल असेसमेंट की बात करें, Assessment activities which are devised, carried out or marked by the class teacher and often used as a part of their own program of teaching, है ना। मैं टीचर हूँ, राइट, मेरा मन कर रहा है कि मैंने मैथ्स का एक चैप्टर कराया तो चलो बच्चों का टेस्ट ले लेती हूँ, दैट इज़ इंटरनल असेसमेंट। मेरा खुद से मन कर रहा है कि मैं बच्चों का टेस्ट लूँ ताकि मैं खुद जान पाऊँ कि बच्चे, मतलब बच्चे को आ भी रहा है कुछ समझ या नहीं आ रहा, राइट, दैट इज़ इंटरनल। और स्कूल के अंडर होता है ये, मतलब दैट इज़ इंटरनल असेसमेंट। एक्सटर्नल की बात करूँ तो एक्सटर्नल में क्या होता है, जब एग्जामिनेशन जो है वो स्कूल के बाहर हो, राइट, स्टूडेंट्स बाहर से एक्सटर्नल आ रहा है। और जैसे इन्होंने बोला कि assessment activity devised by the examiner outside the school and usually also marks by marked by the external assessor, है ना। बोर्ड्स में यही तो होता है, एक्सटर्नल, उसको हम एक्सटर्नल असेसमेंट ही तो बोलते हैं, जो टेंथ के बोर्ड होते हैं, ट्वेल्थ के बोर्ड होते हैं, या फिर यूनिवर्सिटी के भी होते हैं, है ना। तो उसमें क्या होता है, ये सब क्या होता है, आउटसाइडर ही तो होते हैं असेस, जो असेसर होते हैं, जो आपको मार्क्स देते हैं। उसके बाद होता है informal assessment, assessment based on the observation of performance. Normal classroom practice की हमें पता है कि जैसे मान लो मैं मैथ्स कराने गई, ठीक है, या मैंने अकाउंट्स का क्वेश्चन कराया, अब मैं कह रही हूँ स्टूडेंट को कि मैंने एक क्वेश्चन करके दिखाया और मैं कह रही हूँ कि एज अ सेम मैंने उनको वही का वही दे दिया जी करके दिखाओ, अभी मैंने तुम्हें जैसा कराया बिल्कुल वैसा ही ये सेम क्वेश्चन है, आप करके दिखाओ। तो इससे क्या होगा, स्टूडेंट करके दिखा देगा तो इसका मतलब उसको समझ में आ गया, तो मैंने इनफॉर्मल असेसमेंट किया। नहीं करके दिखाया तो मैंने ऑब्जर्व कर ली उनकी परफॉर्मेंस। एक फॉर्मल असेसमेंट क्या होता है, फॉर्मल, फॉर्मल में हम बेसिकली बोल सकते हैं कि हम उनको बोलते हैं कि आप यू नो रिवाइज करके आना, कल मैं आपका टेस्ट लूँगी, ठीक है। तो assessment made following prior warning, मतलब मैंने उनको पहले से ही बता दिया कि कल आपका टेस्ट होगा या मंडे को आपका टेस्ट होगा, प्रायर वार्निंग दे दी। तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, फिर रिवाइज करके आते हैं और असेसमेंट के लिए प्रिपेयर होके आते हैं, दैट इज़ फॉर्मल असेसमेंट। उसके बाद कॉन्टीन्यूस असेसमेंट क्या होता होगा, कॉन्टीन्यूस असेसमेंट मतलब फाइनल असेसमेंट के बेस पे, basing the final assessment of the standard of attainment achieved on pieces of assessment made over a long period of time. मतलब कहने का मतलब है कॉन्टीन्यूस असेसमेंट में आप ये लिख सकते हो कि जब आप कॉन्टीन्यूसली अपने स्टूडेंट्स को असेस कर रहे हो, है ना, लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम तक, मतलब जैसे जैसे आप क्लासेस ले रहे हो असेस करते जा रहे हो करते जा रहे हो, दैट इज कंटीन्यूअस असेसमेंट। उसके बाद अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि है प्रिंसिपल्स ऑफ असेसमेंट। बहुत सारे हमने टाइप्स ऑफ असेसमेंट कर लिए, उतने बहुत हैं, राइट। अब हम बात करेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ असेसमेंट की, कि असेसमेंट के क्या प्रिंसिपल्स हैं। तो नंबर वन है principles of, I mean principle of continuity, इसको हिंदी में हम सिद्धांत बोलते हैं। तो you know principle of assessment में सबसे पहला आता है हमारा प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी। तो असेसमेंट एक ना कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है। आप देखो आजकल क्या हो रहा है, स्टूडेंट ने एडमिशन लिया क्लास में, नई क्लास में बच्चा चढ़ा, जी पता है जी, एक दो महीने बाद फिर यूटी आ जाएँगे, फिर दो यूटी होएँगे, फिर तीसरे जी समेटिव आ जाएगा, मतलब टर्मिनल एग्जामिनेशन जिसको हम बोलते हैं, फिर फिर से यूटी आ जाएँगे, चार तो यूटी हो जाते हैं पूरे साल में, दो समेटिव हो जाते हैं, फोर एफ ए हो जाते हैं। तो इससे क्या है, असेसमेंट क्या हो रहा है, ये कंटिन्यूस चल रहा है भाई। Assessment is a continuous process. हम चाइल्ड को असेस करे ही जा रहे हैं, करे ही जा रहे हैं। स्टूडेंट को भी पता चलता जा रहा है कि वो कैसा परफॉर्म कर रहा है, टीचर को भी पता चलता जा रहा है, उसके पेरेंट्स को भी पता चलता जा रहा है कि उसका बच्चा कहाँ चल रहा है, कैसे चल रहा है। तो असेसमेंट एक कंटिन्यूस प्रोसेस है जो बहुत लंबा चलता रहता है, जब तक कि उसकी एजुकेशन चलती रहेगी उसका असेसमेंट होता रहेगा, मार्क्स मिलते रहेंगे, टेस्ट होते रहेंगे, <laughs> एग्जाम होते रहेंगे। तो this evaluation work keeps the teacher and student busy. <laughs> बहुत बिजी हो जाती है टीचर, स्टूडेंट्स भी बड़े बिजी हो जाते हैं, डिसिप्लिन आ जाता है उनमें, उनको पता है कि अब अब ये यूटी गए, एक महीने बाद फिर यूटी आ जाएगा। तो the principle of continuity is very helpful. मतलब ये जो पहला सिद्धांत है that is continuity, कि असेसमेंट क्या है, कंटिन्यू चलेगा। तो ये जो प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी है बड़ा ही हेल्पफुल है टीचिंग में भी। Learning of a language is the matter of continuous practice. कुछ भी आप सीख रहे हो that is continuous in practice, and students जो सीखते हैं उनको इवेल्युएट करना रेगुलरली, ये सब प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी में आता है। नंबर टू आता है हमारा प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्रिहेंसिवनेस। देखो अब इसमें क्या है, knowledge of values can be tested through oral और रिटन टेस्ट, है ना, कि भाई किसी भी चीज़ की नॉलेज को अगर आपको चेक करना है, स्टूडेंट की नॉलेज को चेक करना चाहते हो, ओरल टेस्ट भी ले सकते हो, रिटन टेस्ट भी ले सकते हो, ऑप्शन वाले जो क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन की फॉर्म में भी टेस्ट ले सकते हो, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में भी टेस्ट ले सकते हो, जिसमें आप स्टूडेंट की नॉलेज लेवल को टेस्ट करोगे। आप क्या करते हो, क्वेश्चंस का क्वेश्चन पेपर बनाते हो, सीक्वेंशियल सीक्वेंस रखते हो उसका, simple to the complex. Simple to the complex का मतलब आसान से मुश्किल की ओर लेके जाते हो स्टूडेंट को। तो बेसिकली प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्रिहेंसिवनेस क्या करता है, स्टूडेंट्स की नॉलेज को टेस्ट करता है ओरल रिटन टेस्ट की फॉर्म में, ऑब्जेक्टिव टाइप शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस की फॉर्म में। आप यहाँ पे क्वेश्चंस का पूल प्रिपेयर करते हो, सीक्वेंस में लगाते हो और स्टूडेंट्स की नॉलेज को सिंपल से कॉम्प्लेक्स की ओर लेके जाते हो। और प्रिंसिपल ऑफ कंप्लीटनेस हमको क्या बताता है कि जब आप टेस्ट और एग्ज़ाम लेते हो ना स्टूडेंट का, we learn about the academic level of the student, हमें पता चलता है कि वो पढ़ाई में कैसा है। बट इवैल्यूएशन के थ्रू क्या होता है, कंप्लीट असेसमेंट होता है एक स्टूडेंट की पर्सनालिटी का, वो लिया जा सकता है इसमें, क्योंकि उसका physical, moral, social, cultural, political, religious, patriotic assessment किया जाता है।
इन दिस रिगार्ड जो हमारा सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन है वो कहता है कि the school of today concern itself not only with the intellectual pursuits but also with the emotional and social development of a child. कि हमारा जो सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन है वो कहता है कि आजकल जो बच्चों का जो ये स्कूल में हो रही हैं एक्टिविटीज़, उसका जो कंसर्न है वो ये नहीं है कि आपको बस स्टूडेंट के माइंड पे फोकस करना है, स्टूडेंट को नॉलेज ही नॉलेज देनी है, उनका इंटेलेक्चुअल स्किल्स पे फोकस करना है, आपको उनके इमोशनल और उनके सोशल डेवलपमेंट पे भी फोकस करना है, उनकी फिज़िकल और उनकी मेंटल हेल्थ पे भी फोकस करना है। आज का कंसर्न ये है, उनकी सोशल एडजस्टमेंट, उनको equal importance, you know, equally important, you know, सब एस्पेक्ट हैं ये लाइफ के, सोशल, इमोशनल, ये सब, with all around development of his all round, all around development of his personality. क्योंकि हम आज के टाइम में जो सिनेरियो है वो है कि हमें स्टूडेंट का ओवरऑल डेवलपमेंट करना है, उसकी ओवरऑल पर्सनालिटी पे फोकस करना है। तभी हम देखते हैं ना कि आजकल स्कूल्स में हम ऑब्वियसली हम देख रहे हैं कि स्टूडेंट्स में, स्कूल्स में बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, डांस एक्टिविटी हो रही है, सिंगिंग एक्टिविटी हो रही है, स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो रही है, यू नो कोई फेस्टिवल आया, यू नो ये क्या है, ये सब social, emotional, you know society से जोड़ने का एक कोशिश है। ट्रेडिशनल ये जो फेस्टिवल्स होते हैं आजकल स्टूडेंट्स जो है वो रेडी होके जाते हैं, तभी तो उनको पता चलता है हाँ बैसाखी भी कोई त्यौहार है, हाँ दिवाली भी कोई त्यौहार है, ये है वो है, बहुत सारे त्यौहार आते हैं, है ना। तो इससे उनको उनका ओवरऑल पर्सनालिटी उनकी डेवलप होती है। तो that is principle of completeness, मतलब हम स्टूडेंट को कम्प्लीटली रेडी कर रहे हैं। उसके बाद चाइल्ड और चाइल्ड सेंटर्डनेस, इस प्रोसेस ऑफ evaluation में क्या होता है, मतलब, मतलब कहने का मतलब है कि in the process of evaluation syllabus और curriculum is not the centre. मतलब आज के टाइम में सिलेबस या करिकुलम सेंटर्ड चीज़ें नहीं है, आज के टाइम में हमें चाइल्ड को सेंटर पॉइंट पे रखना है। कहने का मतलब है आज का टाइम चाइल्ड पे फोकस करने का है, है ना। इसका मतलब ये है कि सब्जेक्ट मैटर्स को इम्पोर्टेंस नहीं जा, दी जाती। यहाँ पे हमारा जो सेंट्रल पॉइंट है असेसमेंट का वो एक चाइल्ड के बिहेवियर पर होता है, क्योंकि वो स्कूल जा रहा है, स्कूल में वो क्या सीख रहा है, उसका बिहेवियर कैसे डेवलप हो रहा है, उसके एटीट्यूड, उसके बिलीफ, हमें इन सब चीज़ों पे भी फोकस करना है, हमें उसको एक अच्छा इंसान बनाना है। तो असेसमेंट के जो प्रिंसिपल्स हैं, बोला गया कि असेसमेंट का जो सेंटर पॉइंट है वो चाइल्ड के बिहेवियर को इम्पोर्टेंस देता है। सब्जेक्ट मैटर तो ठीक है, वो तो कराना ही कराना है, that is the part of syllabus, syllabus तो कराना ही कराना है, बट सिलेबस ही सेंटर नहीं है, करिकुलम ही सेंटर्ड नहीं है, चाइल्ड को सेंटर में रखना है, चाइल्ड पे फोकस करना है, दैट इज चाइल्ड और चाइल्ड सेंटर्डनेस असेसमेंट। फिर आता है एक प्रिंसिपल ऑफ टोटलिटी। देखो, beliefs in values may get evaluated more in group discussion.
कहने का मतलब है जो जब स्टूडेंट्स जो है वो वैल्यूज़ में बिलीव करते हैं you know, तो ये ज़्यादातर हमें तब पता चलता है जब जीडीज़ होते हैं, दैट इज़ ग्रुप डिस्कशंस होते हैं। जैसे इन्होंने बोला causes of family disharmony and free individual expression then in deliberately contrived situations. एक मिनट, देखो फैमिली डिसहारमनी का मतलब ये होता है कि भाई जैसे लोगों के डिवोर्स हो जाते हैं, घर टूट जाते हैं, you know घर में लोग एक दूसरे से किस तरीके से बातचीत करते हैं, उनका क्या बिहेवियर है, उसका ना चाइल्ड पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है। तो कॉजेज़ ऑफ फैमिली डिसहारमनी और free individual expression then in deliberately contrived situations, कहने का मतलब ये है कि टोटलिटी का प्रिंसिपल हमें ये कहता है कि हम, हम स्टूडेंट्स का यू नो टोटली असेसमेंट करते हैं इसमें कि you know फैमिली से बच्चा क्या सीख रहा है, फैमिली में जो डिसहारमनी चल रही है उसके क्या कारण हैं, या you know किस तरीके से बिहेवियर है, ये सब चीज़ों पे फोकस किया जाता है। उसके बाद बात करेंगे principle of application. Trying to stick to values in actual life may be tested in normal situation. मतलब देखो प्रिंसिपल ऑफ एप्लीकेशन हमको बोलता है कि you know वो बोलता है कि trying to stick to values in actual life, मतलब कि आप अपनी वैल्यूज़, जो आपकी वैल्यूज़ हैं उन पे स्टिक रहो, उस यू नो एक्चुअल लाइफ में उस चीज़ को कोशिश करो कि आप अपनी वैल्यूज़ पर स्टिक्ड रहो, है ना। नॉर्मल सिचुएशन में भी आप जो है you know this may also be tested and justify one's own action. कहने का मतलब है कि जो आपने सीखा, जो आपने वैल्यूज़ सीखी, उसको अपनी नॉर्मल लाइफ में भी आप लोग अप्लाई करो। तो असेसमेंट में हम ये चीज़ें भी देखते हैं कि क्या स्टूडेंट जो है वो जो चीज़ वो सीख रहा है क्या वो एक्चुअल में अपनी लाइफ में उन चीज़ों को अप्लाई कर रहा है या नहीं कर रहा, इस चीज़ का भी हम असेसमेंट करते हैं। तो असेसमेंट का प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ऑफ एप्लीकेशन भी है। प्रिंसिपल ऑफ ऑब्जेक्टिव्स की अगर हम बात करें तो evaluation is based on the principle of objectives. जो हमारा इवैल्यूएशन है वो ऑब्जेक्टिव्स के बेस पे भी है। कहने का मतलब है कि एक, कहने का मतलब है कि इट ट्राइज टू नो, उस असेसमेंट से हमें ये पता चलता है कि कैसे, असेसमेंट से हमें ये पता चलता है कि कैसे एक you know how different objectives of personality are being achieved. You know different different सबके ऑब्जेक्टिव होते हैं, सबके पर्पस होते हैं। जैसे for teaching language lesson first the objective are fixed up and then efforts on the part of teacher and done to achieve them. कहने का मतलब ये है कि मान लो आपको एक चैप्टर पढ़ाना है, राइट, आपको टीच करना है, लैंग्वेज लेसन पढ़ाना है, तो सबसे पहले जो आपका ऑब्जेक्टिव होगा वो आपका फिक्स करना होगा, सारे मैटर को फिक्स करना, देन एफर्ट्स लगाना एंड देन अपने उस, अ, ऑब्जेक्टिव को अचीव करना। तो यहाँ पे जो इवैल्यूएशन होता है उसमें हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि जो हमारा टीचिंग ऑब्जेक्टिव था क्या वो पूरा हुआ या नहीं हुआ। असेसमेंट से ही तो हमें पता चलेगा कि जो हमारा पर्पस था टीचिंग का वो पूरा हुआ या नहीं हुआ, right. Principle of learning experience.
तो इसमें आता है it includes the lasting experience gained by the student from the teacher and his surrounding. मतलब इसमें क्या आता है कि स्टूडेंट अपनी टीचर्स से एक्सपीरियंस लेते हैं ना, टीचर्स जो है वो एक्सपीरियंसड होते हैं, तो स्टूडेंट क्या करते हैं, स्टूडेंट्स अनएक्सपीरियंस्ड होते हैं और वो अपनी टीचर्स से ही सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस लेते हैं या अपने चारों ओर जो उनके सराउंडिंग है उन चीज़ों से वो एक्सपीरियंस लेते हैं, लर्निंग एक्सपीरियंस लेते हैं, सीखते हैं चीज़ों को। तो इफ़ेक्टिव लर्निंग एक्सपीरियंस जो है वो स्टूडेंट्स को आपको प्रोवाइड करना चाहिए। टीचिंग मटेरियल जो है वो उसकी लाइफ, उसके एनवायरनमेंट से भी कोरिलेट करना चाहिए, जिससे कि टीचिंग रियल और ज़्यादा लर्नेबल हो। उसके बाद बात करेंगे प्रिंसिपल ऑफ ब्रॉडनेस की। तो इवैल्यूएशन रिलेट्स टू ब्रॉडनेस, मतलब इवैल्यूएशन किससे रिलेटेड है, ब्रॉडनेस से रिलेटेड है। ये प्रिंसिपल जो है कह सकते हैं take into consideration all aspects of life. Broadness का मतलब है कि यहाँ पे हम एक चीज़ पे फोकस नहीं करते, यहाँ पे हम बहुत सी चीज़ों को पर फोकस करते हैं, लाइफ के हर एस्पेक्ट्स पे हम फोकस करते हैं। हम किसी पर्टिकुलर फील्ड या किसी पर्टिकुलर एस्पेक्ट की बात नहीं करते हैं, हम यहाँ पे बहुत लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स की बात करते हैं, सभी एस्पेक्ट्स को कंसीडर करते हैं। तो ये प्रिंसिपल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक कह सकते हैं कि कंप्लीट एंड गुड लर्निंग के लिए स्टूडेंट की। तो learning language can not be possible only by getting mastery और एनी फोर ऑफ स्किल। कहने का मतलब है कि किसी चीज़ को आपने बड़ा अच्छे से सीख लिया, you know, और उसकी स्किल्स जान ली, उसको सीख लिया, मास्टरी कर ली उसमें, तो कहने का मतलब है कि ये नहीं है कि आप पूरी तरीके से जो है आपने चीज़ों को सीख लिया। The learners are not only to acquire all the skill but have to learn also the use of the skill, है ना। अभी तो आपने सीखा, जस्ट आपने सीखा, अब आपको उसको रियल लाइफ में अप्लाई भी तो करना है, उस स्किल को यूज़ भी तो करना है अलग अलग सिचुएशन में। आपने टीचिंग b.ed में सीखी, लेकिन आप टीचिंग जब करोगे एक्चुअल में, तब आपको एक्चुअल में पता चलेगा जो आपने सीखा क्या वो आप अप्लाई कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे। That is principle of broadness. ऐसे ही स्टूडेंट्स होते हैं, स्टूडेंट्स पर्टिकुलर फील्ड में मास्टरी तो करते ही है, कोई डॉक्टर बनता है, कोई सीए बनता है, कोई यू नो बहुत सारी फील्ड्स हैं हमारी। उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ क्वालिटी की अगर हम बात करें तो in this process of examination only the academic aspect of a child is examined. मतलब प्रिंसिपल ऑफ क्वालिटी कहता है कि एग्जामिनेशन प्रोसेस में हम चाइल्ड की सिर्फ एग्जामिन एकेडमिक एस्पेक्ट को ही एग्जामिन करते हैं, मतलब ये देखते हैं कि वो पढ़ाई में कैसा है। एग्जाम में तो हम यही देखते हैं ना कि पाँच सब्जेक्ट है, छः सब्जेक्ट है, उसी का ही पता लगता है हमें। तो इस प्रिंसिपल ऑफ क्वालिटी जो है वो क्या कहता है कि ये पूरा का पूरा एग्जामिनेशन पर बेस्ड है और इस इवैल्यूएशन के थ्रू आप क्वालिटी बता पाते हो कि भाई कितना स्टूडेंट को आया, क्वांटिटी कितना उसने सीखा। अ, मतलब भाई अगर दस चैप्टर का टेस्ट लिया था तो दस में से कितने चैप्टर में उसने अच्छा परफॉर्म किया, right. Because in the teaching learning language both quality and quantity दोनों ही रिक्वायर्ड है।
कि क्वालिटी बढ़े, क्वालिटी टीचिंग भी होनी चाहिए और उसको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आना चाहिए। उसके बाद ये तो हमने पढ़ ही लिया है। एंड then आता है हमारा measurement. Measurement क्या होता है? Measurement एक वो प्रोसेस है by which the developed abilities of the pupils are pupils are expressed in the quantitative form, है ना। मेजर, जब मेजर नाम आ जाता है वो तो मतलब समझ लो क्वांटिटेटिव फॉर्म की बात हो रही है, मार्क्स की बात हो रही है। तो measurement एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप स्टूडेंट्स की जो डेवलप्ड एबिलिटीज़ हैं उनको न्यूमेरिकल फॉर्म में, क्वांटिटेटिव फॉर्म में एक्सप्रेस करते हो। तो the measurement is directly concerned with quantity. Measurement का मतलब क्या? Quantity. By measuring the content, skill and the result of abilities are expressed in number, score, percentage or average, so that the provision of education of the student may be made according to their present achievement, है ना। तो ये तो बताने की भी ज़रूरत नहीं है। तो जब आप अपने स्टूडेंट्स का measurement करते हो तो आप सारी चीज़ों का, अ, टेस्ट कर पाते हो नंबर्स की फॉर्म में। तो measurement न्यूमेरिकल फॉर्म में होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। इसकी कुछ डेफिनेशन भी गिवन है कि measurement का मतलब डेटा में डिस्क्रिप्शन देना, किसी भी चीज़ का नंबर्स की फॉर्म में डिस्क्रिप्शन देना, मैथमेटिकल फॉर्म में। उसके बाद जो इसमें इम्पोर्टेंट है मैं आपको वही पढ़ाऊँगी, ठीक है। जैसे इन्होंने बोला फंक्शंस ऑफ measurement, measurement के क्या फंक्शंस हैं, तो यहाँ पे measurement के तीन फंक्शन बताए हैं, that is prognosis function, second diagnosis function और थर्ड रिसर्च फंक्शन। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोग्नोसिस फंक्शन की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोग्नोसिस फंक्शन की। तो प्रोग्नोसिस फंक्शन हमको क्या बताता है? प्रोग्नोसिस फंक्शन में जब हम स्टूडेंट्स का टेस्ट लेते हैं, you know, कोई भी ऐसा टेस्ट जिसमें हमें पता चले स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस का डिफरेंस पता चले, कहने का मतलब है कि हम यहाँ पे लेवल्स सेट करते हैं स्टूडेंट के, उनके I Q बेस्ड पे उनका I Q test करते हैं, you know, इस तरीके का measurement करते हैं। That is, इसमें हम क्या करते हैं, प्रोग्नोसिस फंक्शन में जो measurement होता है, जैसे कि यहाँ पे हम स्टूडेंट का क्लासिफिकेशन करते हैं लेवल्स के बेस पे कि उसका I Q level क्या है, वो कितना हाई लेवल की हाई लेवल है या फिर उसका थोड़ा मीडियम लेवल है या लो लेवल है। फिर उसी के बेस पे हम उनका सिलेक्शन करते हैं, then हम उनको प्रमोशन करते हैं उनका एंड ग्रेडेशन करते हैं। तो जब गाइडेंस और काउंसलिंग सर्विसेज जो है वो basically prognosis function of measurement पर ही पूरी तरीके से बेस्ड है, जिसमें हमें स्टूडेंट्स के लेवल का पता चलता है। कह सकते हैं कि प्रोग्नोसिस फंक्शन जो है वो स्टूडेंट के लेवल के बारे में बताता है कि स्टूडेंट का क्या लेवल है, मतलब कि उसका अच्छा लेवल है पढ़ाई में या फिर उसका जो माइंड का लेवल है, उसका जो I Q level है वो कैसा है, ठीक है।
उसके बाद डायग्नोसिस फंक्शन की बात करें तो डायग्नोसिस फंक्शन स्टूडेंट की वीकनेस के बारे में आइडेंटिफाई करता है कि स्टूडेंट्स कहाँ वीक है। डायग्नोसिस फंक्शन में जब हम measurement करते हैं स्टूडेंट का तो वहाँ पे हमें पता चलता है, डायग्नोस करते हैं हम कि स्टूडेंट्स कहाँ पे वीक है, उनकी वीकनेस को आइडेंटिफाई करता है डायग्नोसिस फंक्शन। तो जब हम measurement कर रहे हैं तो हम यहाँ पे डायग्नोसिस फंक्शन में उसकी वीकनेस को आइडेंटिफाई करते हैं ताकि वो इम्प्रूव कर पाए फ्यूचर में। रिसर्च फंक्शन की अगर मैं बात करूँ तो ये तीसरा मेजर फंक्शन है measurement का जो क्रॉनबैच ने हमको दिया है, वो है कि भाई साइंटिफिक हाइपोथीसिस ऑफ रिसर्च को वेरीफाई करना। ये रिसर्च से रिलेटेड है, जिसमें हम बेसिकली बोल सकते हैं कि ये जो measurement है वो रिसर्च पर्पस में ज़्यादा यूज़ होता है। मतलब कहने का मतलब है जब हम रिसर्च करते हैं तो measurement का फंक्शन वहाँ पे भी होता है। वहाँ पे भी हम ये देखते हैं कि जो हमने प्रिडिक्शन करी थी, जो हमने किया था, जो भी हमने हाइपोथीसिस बनाया, हाइपोथीसिस का मतलब होता है कि किसी चीज़ को आप मान के चल रहे हो कि ये सच भी हो सकती है, ये गलत भी हो सकती है, तभी तो आप उसको उसके ऊपर रिसर्च करते हो। तो ये रिसर्च फंक्शन में भी बड़ा हेल्पफुल है, रिसर्च में भी हेल्पफुल है measurement. उसके बाद बात करेंगे evaluation की। Evaluation जो है वो इंटीग्रल पार्ट है टीचिंग का, ठीक है। और it is not merely a test at the end of lesson. ऐसा नहीं है कि evaluation का मतलब है कि आपने एक लेसन ख़त्म करा और उसका टेस्ट ले लिया, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है सिर्फ। Evaluation जो है वो लगातार चलता है during lessons and units. It is clearly related to the teacher's goal and point of view of teaching. मतलब एक कांस्टेंट प्रोसेस है evaluation जो लगातार चलता है। टीचर्स को अपने गोल्स को पता होता है, उनके गोल से रिलेटेड होता है। Evaluation को आप एक ऐसा प्रोसेस बोलते हो जिसमें आप एविडेंसेस को कलेक्ट करते हो कि स्टूडेंट्स में क्या बिहेवियर चेंजेस आए, जज करते हो directions and extent of much changes. मतलब कहने का कि evaluation से ही आपको पता चलता है कि आपके स्टूडेंट्स में क्या बिहेवियरल चेंजेस आए हैं और उस हिसाब से आप उसको जज करते हो। इसका मतलब ये है कि evaluation जो है वो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड है। In examination and measurement emphasizes is on the academic subjects only. Exam में और measurement में हम क्या करते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ उनकी जो सब्जेक्ट हैं जैसे math, English, Hindi, science, SST, इन चीज़ों पे फोकस करते हैं जो भी उनके सब्जेक्ट हैं, राइट। बट evaluation में क्या होता है, इसमें सारे चेंजेस को देखा जाता है, उसकी ओवरऑल पर्सनालिटी डेवलपमेंट पर फोकस किया जाता है। तो ये फ़र्क है evaluation में, assessment में और measurement में। अभी हम इसका डिफरेंस भी पढ़ेंगे। तो evaluation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप जज करते हो स्टूडेंट्स को, जिसमें आप you know evidence gather करते हो और बताते हो कि स्टूडेंट्स के बिहेवियर में क्या चेंजेस आ रहा है और वो कैसा प्रोग्रेस कर रहे हैं।
तो इवैल्यूएशन एक ऐसा सिस्टमेटिक प्रोसेस है जिसमें आप एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स जो उन्होंने अचीव करे स्टूडेंट्स ने, उसको भी डिटरमाइन करते हो। तो इवैल्यूएशन एक कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है टोटल सिस्टम ऑफ एजुकेशन का, जिसमें आप उसके सभी एस्पेक्ट्स पर ध्यान देते हो और पता लगाते हो कि स्टूडेंट्स में क्या बिहेवियरल चेंजेस आए। बात की गई मॉडर्न कंसेप्ट ऑफ इवैल्यूएशन की कि आज के टाइम में इवैल्यूएशन का मतलब क्या है। एक नई फिलॉसफी आई है एजुकेशन की जो कहती है, जो स्ट्रेस देती है स्टूडेंट्स की ग्रोथ पे, स्टूडेंट्स के डेवलपमेंट में, और not on the subject matter. ऐसा नहीं है कि आप बस उनकी सब्जेक्ट सब्जेक्ट नॉलेज को असेस करो। इवैल्यूएशन का मतलब आप उनकी ग्रोथ और उनके डेवलपमेंट पे भी फोकस करो। Secondly, learning done by the student is the most important thing. Students क्या सीख रहे हैं वो उस पर भी ध्यान दो। थर्ड बात यह है कि टोटल पर्सनैलिटी जो है चाइल्ड की वो कंसीडर की जाती है इवैल्यूएशन में। तो मॉडर्न इवैल्यूएशन ये ट्राई कर रहा है कि स्कूल का करिकुलम जो है वो कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में हो, और मॉडर्न इवैल्यूएशन में बहुत सारी टेक्निक्स, बहुत सारे मेथड्स जो हैं वो प्रोड्यूस किए गए जिससे हम स्टूडेंट्स की टोटल पर्सनैलिटी को असेस कर पाते हैं, इवैल्यूएट कर पाते हैं। तो इवैल्यूएशन एक ब्रॉडर टर्म है देन टेस्ट एंड एग्जामिनेशन। मतलब सिर्फ टेस्ट लेना या एग्ज़ाम लेना ही नहीं, स्टूडेंट्स का ओवरऑल बिहेवियरल चेंज को भी देखना, उसकी ओवरऑल पर्सनैलिटी, ग्रोथ, डेवलपमेंट को भी देखना। इट इंक्लूड्स एग्जामिनेशन, इसमें कहा कि एग्जामिनेशन तो है ही है इसमें, लेकिन नॉन अकेडमिक नेचर भी उसका देखना कि उस क्लास में उसका डिसिप्लिन कैसा है, उसका बिहेवियर कैसा है, ये सब भी। और बाकी अब जो मेन टॉपिक आता है that is difference among assessment, measurement and evaluation. तो इसके फ़र्क के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले measurement और evaluation में क्या फ़र्क है। Measurement एक ओल्ड कंसेप्ट है, लेकिन evaluation एक नया कंसेप्ट है। Measurement एक सिंपल वर्ड है, लेकिन evaluation एक टेक्निकल टर्म है, क्योंकि evaluation में आप बहुत सी चीज़ों को you know evaluate करते हो। Measurement में तो सिर्फ आपने एग्ज़ाम ले लिया, टेस्ट ले लिया, सिंपल चीज़। Measurement एक ऐसी टेक्निक है जिसमें आप टेस्ट करते हो स्टूडेंट को, ऑब्जर्व करते हो, रिटन टेस्ट ले लेते हो। Evaluation में क्या करते हो? Evaluation जो है वो रिकॉर्ड्स पर बेस करता है, रेटिंग स्केल्स देते हो आप, चेक टेस्ट करते हो, ओरल, रिटन, प्रैक्टिकल सब चीज़ें कराते हो आप। Measurement का मतलब है ओनली वही टेक्निक जो टेस्ट के लिए यूज़ की जा रही है। Evaluation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें previous which by which the previous effects and hence caused behavioural changes are tested, कि भाई प्रीवियसली बच्चे में क्या था और फिर इवैल्यूएट करने के बाद उसमें क्या चेंजेस आए, उन चीज़ों को टेस्ट किया जाता है। Measurement का एम है measurement करना सिर्फ, evaluation का एम है स्टूडेंट एजुकेशन को मॉडिफाई करना, एक ऐसा सिस्टम लाना जिससे कि स्टूडेंट्स के बिहेवियर में चेंज आए।
Measurement का पर्पस है quantification, assigning numerals for a variable, मतलब कि नंबर्स की फॉर्म में उनको उनका परफॉर्मेंस के बारे में बताना। लेकिन evaluation में क्या होता है, क्वांटिटेटिव तो होता है लेकिन साथ में इवैल्यूएटिव भी होता है, जिस हिसाब से हम उनको ग्रेड और उनको लेवल्स असाइन करते हैं। Measurement एक नैरो और फॉर्मल है, लेकिन evaluation जो है उसका स्कोप वाइड है। Measurement का एम है मेजर करना और evaluation का मेन एम जो है वो डिज़ायरेबल चेंजेस आए स्टूडेंट्स में, उस चीज़ को देखना। उसके बाद बोला गया कि एग्जामिनेशन एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टूल है असेसमेंट का, उसके बारे में बताओ। तो देखो, एग्जामिनेशन जिसको हम एग्ज़ाम भी बोलते हैं, एक ऐसा टेस्ट होता है जिसमें हम ये देखते हैं कि स्टूडेंट जो है वो किस सब्जेक्ट में अच्छा है, कि how good somebody is at something, right. In its widest sense में अगर हम बात करें तो आप जब किसी को एग्जामिन कर रहे हो तो उसको आप केयरफुली देख रहे हो, शायद आप ये फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हो कि why something is not working properly, मतलब कि अगर स्टूडेंट्स के कम मार्क्स आ रहे हैं एग्जाम में तो क्यों आ रहे हैं। सो अ टेस्ट और examination is an assessment intended to measure test takers knowledge, skill, aptitude, physical fitness, ये सब देखा जाता है एग्जाम में। तो एग्जामिनेशन एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टूल है असेसमेंट का। एजुकेशन में एग्जामिनेशन एक ऐसा टेस्ट है जो आपको ये दिखाता है कि आपकी स्टूडेंट की क्या नॉलेज है, उसकी क्या क्षमता है, उसकी क्या एबिलिटी है। एक स्टूडेंट जो एग्ज़ाम देता है वो एक कैंडिडेट होता है, और जब पर्सन ये डिसाइड करता है कि कैसा स्टूडेंट ने परफॉर्म किया, मतलब उसका एग्ज़ाम चेक करता है, दैट इज़ एग्जामिनर। तो एग्जामिनेशन में भी अ रिटन टेस्ट और ऑन स्क्रीन टेस्ट और अ प्रैक्टिकल टेस्ट, ये सब एग्ज़ाम की फॉर्म में होते हैं। एग्ज़ाम के बारे में तो आप बहुत कुछ लिख ही सकते हो। बात करते हैं N C F 2005 vision of assessment for learning की। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक और लास्ट टॉपिक है हमारी वीडियो का। चलिए बात करते हैं फिर। तो यहाँ पे सबसे पहले बात की गई N C F, that is national curricular framework. क्या बोलेंगे? National curricular framework. तो national curricular framework 2005 vision of assessment for learning को हमें डिस्क्राइब करना है। तो देखो, एन सी ई आर टी बहुत बार सुना होगा, N C E R T books, N C E R T this this this. तो उसका फुल फॉर्म क्या होता है? The national council of educational research and training. इन्होंने एडवाइस किया, इन्होंने गवर्नमेंट को असिस्ट यानी कि हेल्प किया पॉलिसीज़ बनाने में, एजुकेशन की फील्ड में पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करना और उन पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करना।
पर्टिकुलरली स्कूल एजुकेशन की यहाँ पे बात की जा रही है। To that end it has been preparing after the interval of रफली एवर एवरी डीके एक नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क लाया स्कूल एजुकेशन के लिए, जिसमें गाइडलाइंस बनाई गई कुछ, जिन गाइडलाइंस को स्कूल्स के द्वारा फॉलो किया जाएगा। About how to address the major concern and issue before the nation. तो जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 था वो आपको एक आधार प्रोवाइड करता है, एक बेसिस प्रोवाइड करता है for radical changes in the Indian educational system, जिसमें इंडियन एजुकेशनल सिस्टम में बहुत सारे चेंजेस आए उसके आने से। तो Indian education review July 2008 made some interesting observation recommending some radical changes from how education is important in Indian classroom. तो ये रिकमेंडेशंस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जैसे कि क्या, number one, linking school knowledge with the child's out of school experiences, कि आप स्कूल में जो पढ़ा रहे हो वो उसके बाहरी, जो बच्चा बाहर से चीज़ें यू नो बाहर सोसाइटी में भी रह रहा है, बाहर भी एक्सपीरियंस कर रहा है सारी चीज़ों का, तो जो आप पढ़ा रहे हो स्टूडेंट्स उन बाहर के एनवायरनमेंट से भी उस चीज़ को लिंक कर पाए, रियल लाइफ से भी उस चीज़ को लिंक कर पाए। आपका स्टडी ऐसा होना चाहिए, आपका जो करिकुलम है वो ऐसा होना चाहिए। Number two, discouraging rote learning, यानी कि आपको रोट लर्निंग को डिस्करेज करना है, आपको स्टूडेंट्स को रट्टा नहीं करवाना है, है ना। बचपन में हम लोग बड़ा रटते थे चीज़ों को, ऐसे ऐसे याद करना, रट्टा मारते थे, रट्टा मारते थे, तो इस चीज़ को डिस्करेज करना है। ये एक रिकमेंडेशन थी। स्टूडेंट्स को समझ में आनी चाहिए भाई चीज़ें, रट्टा क्यों मारना है। Number three, broadening the scope of classroom learning so that it goes beyond the prescribed text book. हमें क्लासरूम लर्निंग के स्कोप को और ज़्यादा ब्रॉड करना है ताकि टेक्स्ट बुक के बियॉन्ड जाके सारी चीज़ें हों। एग्जामिनेशन सिस्टम को हमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल बनाना है और ताकि स्टूडेंट चाइल्ड का ओवरऑल डेवलपमेंट पे भी फोकस करना है। हमें पार्टिसिपेटरी आइडेंटिटी को डेवलप करना है विद डेमोक्रेटिक गवर्नेंस के साथ। तो ये पांच रिकमेंडेशन दी गई थी। जो हमारा फ्रेमवर्क था, while the framework respond to many new social and pedagogical changes, इस फ्रेमवर्क ने बहुत सारे सोशल और पेडागोजिकल चेंजेस लाए थे और it remains well within the broad parameters of national policy of education framed in 1986 and revised in 1992। जो हमारा नेशनल पॉलिसी एजुकेशन है उसमें भी ये बातें फॉलो की गई और कुछ न्यू कंसर्न्स भी बताई गई इस फ्रेमवर्क के बारे में, जैसे कि building a cohesive society based on pillars of relevance, equality and excellence. मतलब एक ऐसी सोसाइटी बिल्ड करो जो इक्वालिटी और एक्सीलेंस, रेलेवेंस, इन सारे पिलर्स पर बेस्ड हो। कि रेलेवेंस, रेलेवेंस का मतलब है स्टूडेंट्स को वो पढ़ाई कराओ जो रेलेवेंट भी हो, जो सही हो, जो उसकी रियल लाइफ से भी रिलेट करती हो, इक्वालिटी हो, एक्सीलेंस होना चाहिए, एक ऐसी सोसाइटी बिल्ड करना। नंबर टू, इंडिजीनियस नॉलेज को इंटीग्रेट करना। इंडिया से रिलेटेड नॉलेज स्टूडेंट को होनी चाहिए क्योंकि हम इंडिया में रह रहे हैं। स्टूडेंट्स को इंडिया के कंट्रीब्यूशन के बारे में बताना, ये सब होना चाहिए हमारे करिकुलम में। Inculcating and nurturing a sense of pride in being an Indian, मतलब स्टूडेंट्स में को ऐसी नॉलेज देना जिसमें उनको एक गर्व महसूस हो कि वो इंडियन है, उनमें देशभक्ति की भावना, नेशनलिज्म, पैट्रियोटिज्म, ये सब की स्पिरिट होनी चाहिए। स्पिरिट होनी चाहिए, वासुधैव कुटुम्बकम की स्पिरिट होनी चाहिए कि हम सब एक हैं, यू नो, हमारे धर्म भले ही अलग हों, हमारी कास्ट, हमारे रिलीजन, हमारे ट्रेडिशंस, ये सब अलग हो, लेकिन फिर भी we are all are one, we all are uniform, मतलब हम एक ही हैं। दैट इज़ वासुधैव कुटुम्बकम की स्पिरिट स्टूडेंट्स में होनी चाहिए। Universalising elementary education and linking education with life skills. आपको क्या करना है, एलिमेंट्री एजुकेशन जो हो रही है उसको यूनिवर्सलाइज करना है, मतलब हर जगह वही सेम चीज़ें होनी चाहिए, यूनिवर्सल होनी चाहिए। आपको एजुकेशन को लाइफ स्किल्स के साथ एजु लिंक करना है। तो ये सारी बातें बोली गई उसमें। और fifth, value development at all stages of school education. School education में जितनी भी क्लासेस में बच्चा जा रहा है, जितनी भी स्टेजेस में जा रहा है, प्राइमरी लेवल पे है, सेकेंडरी लेवल पे है, सीनियर सेकेंडरी लेवल पे है, वैल्यू का डेवलपमेंट होना बहुत ज़रूरी है। Meeting the challenges of information and communication technology and globalisation, ये सब भी। रिड्यूसिंग करिकुलम लोड, भाई ज़्यादा बच्चों को करिकुलम मतलब ज़्यादा सिलेबस का बर्डन नहीं होना चाहिए। तो ये सब उसके कुछ रिकमेंडेशंस थे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। आई होप एग्जाम में आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगी ये वीडियो। प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much.